Hello guys, you are going to learn for forever. Learn for forever welcomes you. Good morning dear students and respected parents. आज की फोर्टी थर्ड work worksheet है अपनी, 24 August है। ये थर्ड टू फिफ्थ के लिए होती है, तीसरी से पाँचवीं क्लास के लिए, सभी बच्चे जितने भी हैं इस, इस क्लास के रेंज में सबके लिए। और आज का जो worksheet है ये बच्चों को स्पेशली डेडिकेटेड है, वैसे सबके लिए होता है ये, ख़ास तौर से बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे इस पर ध्यान नहीं देते हैं और एज ए पेरेंट्स हमें ध्यान देना होता है। और देखिएगा इसका जो थीम है ये है clean hands, हाथ की सफाई। अच्छा, इसकी ज़रूरत क्यों है आप आज के दौर में सब समझ चुके हैं। कोरोना ने स्पेशल ध्यान लोगों का इसके तरफ खींचा है। पहले भी गंदे नाखून होना, हाथ गंदे होना कई प्रकार के बीमारियों का जड़ हुआ करता था। तो आज के दौर में हम हैंड वाश से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हो चुके हैं और हम अक्सर देखते हैं कि बच्चे इस लापरवाही कर जाते हैं, कुछ भी टच कर देते हैं या हाथ गंदा होता है तब भी कुछ लेके खा लेते हैं, बाज़ार से खा लेते हैं, जो बीमारी का कारण बनता है। तो एक बार उसी को ध्यान में रखते हुए ये worksheet बनाई गई है। चलिए एक बार शुरू करते हैं। Do you know how important, how important is it is to wash our hands regularly? क्या आप जानते हैं कि ये कितना ज़रूरी है हमारा हाथ रेगुलरली, नियमित रूप से धोना? Washing our hands is very important, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, है ना। Let us unjumble the words to make a meaningful words and write it in the space provided, provided. ये जो अनजम्बल वर्ड्स हैं इनको करके देखते हैं एक बार, और जो स्पेस दिया हुआ है इसमें इसको लिखते हैं, ठीक है। ये हिंदी में वही बात लिखी हुई है। तो ये सबसे, ये देखिए ये क्या लिखा है, बता पाएंगे आप? ये वाश लिखा हुआ है, W A S H, wash. ये क्या लिखा है? लिखा हुआ है योर्स, है ना। ये लिखा हुआ है हैंड्स, ठीक है। ये एंड, ये लिखा है क्लीन, कर लेंगे आप, बहुत आसान है। ये लिखा हुआ है देम, मतलब देम किसको बोल रहे हैं? हाथों को, और डेली, ठीक है। तो ये ओवरऑल जब अनजम्बल वर्ड्स थे जिनको हमने कर लिया। अब अगला देखते हैं दूसरा question. Now copy the correct words from above in the sequence A to G to make a meaningful sentence. अब इन शब्दों को क्रम में लिखना है, मतलब कि सबसे पहले क्या आएगा, तो इसका क्रम हम यहाँ से डिसाइड करेंगे इस कविता से। इस कविता को एक बार पढ़िए आप मेरे साथ। Wash your hands while singing the poem given below. इस पोएम को पढ़ते हुए लिखना है, ठीक है। तो इसको करते हैं एक बार। आओ मम्मी आओ पापा, हाथ धोएंगे मिलकर सब, बीमारी को दूर भगाएं, साबुन को करके छप छप छप। हाथ करेंगे साफ हम सब, सारे कीटाणु जब भाग जाएंगे, काम पूरा होगा तब। ये जब कीटाणु भाग जाएंगे, हाथ धोने का फ़ायदा तभी होगा। और इसको ध्यान में रखते हुए एक बार इन वर्ड्स को वैसे लगा लेते हैं कि पहला कौन सा आएगा। तो देखिए क्रम में लगाना है तो ऐसे आएगा। सबसे पहले वाश, पहला your hands, wash your hands daily and clean them, ये लास्ट में आएगा, ठीक है। ठीक है, कर लेंगे आप। तो ये है बच्चों ओवरऑल worksheet, ठीक है। Thanks guys.